नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका tech earning support YouTube channel पे। सो फ्रेंड्स, आज फिर हाजिर हूँ आप सबके लिए एक न्यू वीडियो के साथ में। इस वीडियो में हम सिर्फ और सिर्फ बात करने वाले हैं इंपॉर्टेंट अपडेट्स की। जो भी एयरड्रॉप हमने ज्वाइन किए वीडियो के थ्रू, जो भी एयरड्रॉप हमने ज्वाइन किए यहाँ पे tech earning support Telegram channel पे, उससे रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट है वो आज की इस वीडियो में बताऊंगी। कोई एयरड्रॉप आपके साथ यहाँ पे शेयर नहीं करूंगी। अगर आपको चाहिए अभी लेटेस्ट न्यू एयरड्रॉप तो आप प्लीज़ यहाँ पे एक्टिव हो जाइए tech earning support Telegram channel पे, जिससे लेटेस्ट एयरड्रॉप एंड अपडेट्स आप तक मिलते रहें। सो आज की इस वीडियो में मेनली हम बात करने वाले हैं कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट की, जिसके अंदर पहले हम बात कर लेते हैं पैरेलल डॉट फाइव की, जिसके बारे में हमने बात करी थी इस वीडियो में कि फ्यूचर में हो सकता है कि ये डेक्स अपना कोई एड्रॉप लेकर आए और जो भी इसके अर्ली यूजर्स होंगे उन सबको एक अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी दी जाए। प्रॉफिट हो सकता है 200, 500, हज़ार डॉलर तक का अगर कोई एड्रॉप आता है तो, कोई श्योरिटी नहीं है, क्योंकि पैरेलल फाइनेंस जो है वो एक पहली डेक्स है जो पोल्का डॉट चेन को सपोर्ट करती है। इसके लिए सारी इन्फॉर्मेशन मैंने आपके साथ इस वीडियो में शेयर करी थी। अगर आपने अभी तक इसको नहीं देखा है, वॉच आउट नहीं किया है, तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप इस वीडियो को वॉच जरूर कर लीजिएगा। एंड जो मेंबर्स ने वॉच किया, जिन्हें प्रॉब्लम आ रही थी इसमें स्टेकिंग करने में, उनके लिए ये अपडेट है। लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था इसके लिए आपको जो यूज़ करना है, यहाँ पे पोल्का डॉट जे एस एक्सटेंशन हमने यूज़ की थी। साथ ही यहाँ पे जो हमें के एस एम टोकन स्टेक करने के लिए बोला गया था वो मैंने आपको कहा था, यहाँ पे सेटिंग वाले ऑप्शन में जाके आपको कुसामा रिले चेन का जो इसका एड्रेस मिलेगा, इसी एड्रेस पर कू कॉइन से आपको विड्रॉ ले लेना है के एस एम। ठीक है गाइज। एंड पहले कोई इसकी लिमिट नहीं थी, लेकिन अब कम से कम स्टेकिंग अमाउंट जो है वो 0.1 हो चुका है। सो इसलिए आपको 0.1 के एस एम तो विड्रॉ करना ही होगा, जो कि 10 से 12 डॉलर का होगा। एंड इसके अलावा यहाँ पे आपका जो वॉलेट कनेक्ट होगा वो तो सबस्टैक वाले से कनेक्ट होगा यहाँ पर, बट आपको डिपॉजिट जो करना है वो यहाँ पे कुसामा रिले चेन पे करना है, ध्यान से कीजिएगा इसी एड्रेस पर। अब आ जाते हैं डिपॉजिट करने में क्या प्रॉब्लम आ रही थी। सो गाइज, आपने जो के एस एम अभी डिपॉजिट किए हैं वो आपके पोल्का डॉट एक्सटेंशन में किए हैं। अब आपको सबसे पहले यहाँ पे स्टेकिंग करने के लिए इनकी जो पैरेलल डॉट फाइव की डेक्स है यहाँ पे भी डिपॉजिट करना होगा। पहले आप अपना पोल्का डॉट वॉलेट का एक्सटेंशन जो है उसको कनेक्ट कर लीजिएगा। यहाँ पे पहले मैंने यहाँ पे कनेक्ट कर लिया, फिर यहाँ पे जो डिपॉजिट का सेक्शन दिख रहा है आपको इस पर क्लिक करना है। अब आपका जो भी बैलेंस होगा वो आपको यहाँ पे इस तरीके से शो होगा। मेरे पास 0.16 के एस एम है, पहले लिमिट नहीं थी, पर आप जब डिपॉजिट करने के लिए आएंगे तो आपको बोलेंगे कि कम से कम 0.1 के एस एम आपके पास होना इंपॉर्टेंट है। तो मैं यहाँ पे 0.12 के आसपास जो है के एस एम जो है डिपॉजिट कर लेती हूँ। सो डिपॉजिट कर लेते हैं हम यहाँ पे, कंफर्म। ट्रांजैक्शन फीस भी देख लीजिएगा, इतनी लगेगी यहाँ पे zero point double zero double zero five eight K S M. Deposit के टाइम में प्रोसेसिंग होगी।
आपके पोल्का डॉट वॉलेट में यहाँ पर सक्सेस के लिए पहले पासवर्ड मांगेंगे, पासवर्ड दे देंगे तो मेरा पॉइंट जहाँ पे 0.12 KSM deposit हो चुका है। और अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि 0.12 मैंने डिपॉजिट किया था, कुछ फीस डिडक्ट होने के बाद 0.119 मेरे पास यहाँ पे शो कर रहा है, पहले अमाउंट जीरो था। तो अब आपको समझ में आ गया, आपको पोल्का डॉट एक्सटेंशन के वॉलेट से आपको इस डेस्क पे पहले डिपॉजिट करना होगा, तभी आपको यहाँ पे स्टेकिंग के लिए अमाउंट शो होगा, जो हमारे मेंबर्स को प्रॉब्लम आ रही थी। सेकेंड चीज़ यहाँ पर अब आपको जितना भी अमाउंट यहाँ पे जो है स्टेक करना है वो आप लिखिए यहाँ पे। देखिए जो कंडीशन डिपॉजिट में थी सेम वो भी स्टेकिंग में ही है कि 0.1 से कम आप यहाँ पे स्टेक भी नहीं कर सकते। सो, मैं यहाँ पे 0.11 स्टेक कर रही हूँ। फीस आप देख सकते हैं 0.005 के ऐसे मेरे यहाँ पे जाएगी। मैं यहाँ पे स्टेक के ऑप्शन पे क्लिक किया, transaction confirming, transaction processing, transaction success. यहाँ पे अमाउंट स्टेक हो चुका है। अनस्टेक करने के लिए जब आप इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो जो भी आपका अमाउंट रहेगा वो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप उसे अनस्टेक भी कर सकते हैं, बट यहाँ पे लिखा हुआ है वेट टाइम सेवन डेज। तो सिंपली मैंने आपको यहाँ पे प्रोसेस बता दिया है, करना ना करना बिल्कुल आपके ऊपर है, क्योंकि अभी वैल्यू भी इंक्रीज हो चुकी है, 15 से 18 डॉलर तक आपके यहाँ पे लग जाएंगे। कर सकते हैं तो कीजिएगा, नहीं करना है तो बिल्कुल स्किप कर दीजिएगा। मेरा काम यहाँ पे आपके डाउट्स क्लियर करना था जो मैंने कर दिया है। इन फ्यूचर अगर इसकी वैल्यू थोड़ी सी कम हो जाती है KSM की और आप स्टिक करना चाहें तो कर दीजिएगा। अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट अपडेट की, जो डाउट्स हमारे मेंबर्स को आ रहा है। नेक्स्ट इस अपडेट की मैं बात करने वाली हूँ प्लाटो फार्म के गेम के बारे में बात करेंगे, जिसकी वीडियो मैंने आपके साथ यहाँ पे कल शेयर करी थी। इसके जो एक डेली चेक इन का इवेंट चल रहा था उसके बारे में हमने यहाँ पर कल बात करी थी। अब इसके बारे में और भी मोर डिटेल्स है वो आपके साथ शेयर करूंगी, क्योंकि फ्रेंड्स में काफ़ी कंफ्यूजन है इस चीज़ को लेके, क्योंकि इसका गेम भी है और चेक इन वाला टास्क भी है। ठीक है गाइस, तो दोनों को कंप्लीट करवाऊंगी इस वीडियो में। गेम भी किस तरह प्ले करना है, लेवल्स किस तरीके से आपको इंक्रीज करने हैं वो भी आपको इस वीडियो में बताऊंगी। सबसे पहली बात कि कल जिस इस वीडियो में मैंने कल जिस बारे में बात करी थी चेक इन वाले टास्क के लिए, तो उसके लिए आपने क्या किया होगा कि मेटामास्क में अपने वॉलेट को कनेक्ट किया होगा। जो मेंबर्स डायरेक्ट इस वीडियो को देख रहे हैं, पहली वाली वीडियो नहीं देखी है, पहले आप इस वाली वीडियो को देखेंगे तभी आपको आगे के टास्क समझ में आएंगे। ठीक है, तो देखिए पहले आपने यहाँ पर डेली चेक इन करने के लिए, जैसे मैंने आपको यहाँ पे बताया था, इनकी वेबसाइट पे आना है। तो डेली चेक इन टास्क के लिए ये हमें श्योर हो गया था कि हमको हैको चेन से मेटामास्क वॉलेट को कनेक्ट करना है और डेली चेक इन करते हुए यहाँ पे डेली के आपको 100-100 प्लाटो टोकन्स जो हैं वो क्लेम करने हैं। ठीक है गाइस, तो ये थी बात कल की। कल मैंने आपको एक बात और बताई थी कि जब इसका विड्रॉल का प्रोसेस आएगा आज से 12 दिन बाद, तो हमें विड्रॉ करने के लिए कुछ कंडीशंस को याद रखना है। पहली बात तो ये कि मैंने ये भी कहा था कि इसका गेम भी है, आपको इसका गेम भी प्ले करना है और कम से कम इसके लेवल 5 जो है वो आपको क्लियर करने हैं। कैसे क्लियर करने हैं आगे बताती हूँ। पहली बात तो ये कि जो वॉलेट एड्रेस आपने डेली चेक इन के लिए यहाँ पे कनेक्ट किया है, इसी वॉलेट एड्रेस के थ्रू आपको गेम भी प्ले करना है। It's mean कि जो चेक इन टास्क है और जो गेम प्ले वाला टास्क है वो दोनों एड्रेस आपके सेम होने चाहिए। अगर आप ऐसा कर रहे हैं कि गेम में तो आपने न्यू वॉलेट क्रिएट कर लिया है और डेली चेक इन का टास्क आप मेटामास्क के किसी एड्रेस से कर रहे हैं तो आप अपने रिवॉर्ड को क्लेम नहीं कर पाएंगे। ऐसा मेरे मुझे यहाँ पे इनके एडमिन से मैंने क्लियर भी किया और यहाँ पे साफ साफ इंस्ट्रक्शंस भी आपको दिख जाएंगे जो इन्होंने कहा था विड्रॉल के लिए। जब हम यहाँ पे थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करते हैं, नीचे आते हैं, the address use for check in must be the same as the one use for game registration, जो मैंने कल आपको वीडियो में भी बता दिया था। तो आपने कल की वीडियो देखी तो मेटामास्क के थ्रू आपने चेक इन करना तो शुरू कर दिया होगा। अब हम आ जाते हैं गेम में। गेम कैसे प्ले करना है, लेवल कैसे क्लियर करने हैं। गेम को आपको डाउनलोड करना है प्ले स्टोर से, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, जो इस तरीके का आपके सामने इंटरफेस आ जाएगा। उसके बाद में आप जब यहाँ पे क्लिक करेंगे आगे, तब आपको पास दो ऑप्शन आएंगे, क्रिएट अ वॉलेट और इंपोर्ट प्राइवेट की। देखिए, अगर आपने चेक इन वाला टास्क शुरू कर दिया था कल से और आपने मेटामास्क का वॉलेट कनेक्ट किया था, तो आप यहाँ पे इंपोर्ट प्राइवेट की के ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा और अपने मेटामास्क के उस एड्रेस की प्राइवेट की के थ्रू यहाँ पे अपने प्राइवेट की दीजिएगा और ओके कर दीजिएगा। लेकिन अगर आप चेक इन वाला टास्क भी आज से ही शुरू कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि आप इसी के वॉलेट के थ्रू चेक इन वाला टास्क करें और गेम वाला टास्क करें, तो अब आपको क्या करना है, यहाँ पे क्रिएट वॉलेट के ऑप्शन पे क्लिक करिएगा, आपको न्यू प्राइवेट की मिलेगी आपकी, आप उसे सेव करके रख लीजिएगा, फ्रासेस मिलेंगे उसे सेव करके रख लीजिएगा और उसके थ्रू ही आप मेटामास्क में जाके उस प्राइवेट की को इम्पोर्ट कीजिएगा और उसके थ्रू चेक इन वाला टास्क कीजिएगा। तो ये दोनों तरीके बता दिए मैंने आपको कि मेटामास्क के थ्रू चेक इन कर रहे हैं तो इंपोर्ट कीजिएगा, अगर आप ऑलरेडी गेम को प्ले कर रहे हैं तो इसी के एड्रेस को आप क्या करेंगे, प्राइवेट की को इंपोर्ट करेंगे मेटामास्क में और उसके थ्रू चेक इन टास्क कर लीजिएगा, तो एड्रेस सेम होने चाहिए। अब आपने प्राइवेट की भी दे दी यहाँ पर, ओके भी कर दिया और टास्क भी यहाँ पर प्राइवेट की दे के कंप्लीट करेंगे। फिर अपना पासवर्ड दीजिएगा, ओके कीजिएगा। अब इसके बाद आपसे पासवर्ड को अगेन कंफर्म करने के लिए बोला जाएगा, पासवर्ड कंफर्म कर दीजिएगा। इनविटेशन कोड मांगा जाएगा तो कोड मैं आपको नीचे लिंक में दे दूंगी, आप प्लीज़ इसे यहाँ पे पेस्ट कर दीजिएगा और ओके कर दीजिएगा। देन आपके पास गेम का कुछ इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा। अब आपको यहाँ पे लेवल वन में है, आपको लेवल फाइव तक पहुँचना है। कैसे पहुँचना है, सबसे पहले आप देखिए आपको यहाँ पे बहुत सारी पिक्चर्स शो हो रही होंगी और यहाँ पर एक ऑप्शन दिख रहा है E X P. E X P के ऑप्शन पे जब आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरीके से टास्क ओपन हो जाएंगे। इट्स मीन कि आपको इन सब टास्क को कंप्लीट करना है। इन्हें कंप्लीट कैसे करना है, आपको जो जो यहाँ पे पिक्चर शो कर रही है ना, वॉलेट की पिक्चर, ये यहाँ पे रोड साइड शॉप की पिक्चर, इन सबको गेम में जाके एक बार क्लिक करना है और आपको यहाँ पे कुछ पॉइंट्स मिलते जाएंगे और ये टास्क डन होकर शो होने लग जाएंगे, तो आपका लेवल इंक्रीज होता जाएगा। जैसे ये वॉलेट वाला सेक्शन आपको दिख रहा है, इसके लिए आपको गेम में जाइएगा, सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा।
यहाँ पे आपको माय वॉलेट का सेक्शन दिखेगा, इस पर क्लिक कीजिएगा। जैसे ही क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे पाँच पॉइंट्स मिल जाएंगे और जब आप ई एक्स पी वाले टास्क में आएंगे तो ये कंप्लीट हो जाएगा। इसी तरीके से आपको रोड साइड शॉप और यहाँ पे न्यूज़पेपर और यहाँ पे ये जो आपको मैन दिख रहा है इसके ऊपर ये जो आपकी एनएफटी है इसके ऊपर क्लिक करेंगे। टाइगर जो है आप टाइगर के पे क्लिक कीजिएगा, इसके ऑप्शन के ऊपर क्लिक कीजिएगा, रोड साइड शॉप के ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे ये जो दिख रहा है इस पर क्लिक कीजिएगा और ये मार्क वाला ऑप्शन दिख रहा है इस पर क्लिक कीजिएगा। ऐसे करते करते ही आपके ये सारे टास्क जो है वो कंप्लीट हो जाएंगे। अब ये सब टास्क तो आपके कंप्लीट हो जाएंगे, बट लास्ट जिस टास्क में आपको प्रॉब्लम आएगी वो आएगा यहाँ पे आपको बोला है ट्रांजेक्शन वॉल्यूम करनी है आपको आपके वॉलेट में टेन USDT की, मतलब दस डॉलर से कम की ट्रांजेक्शन नहीं करनी है, दस कम से कम दस डॉलर की आपको यहाँ पे ट्रांजेक्शन जो है कंप्लीट करनी है इस वाले टास्क को कंप्लीट करने के लिए। ये भी बहुत ईजी है, कैसे कंप्लीट करना है देखिए। ये टास्क में आपको यहाँ पे बोला जाएगा ये रोड साइड शॉप और इन सब पे क्लिक करने के लिए, इन दोनों पे क्लिक करने पे भी आपके टास्क कंप्लीट हो जाएंगे। अब उस टास्क को कंप्लीट करने के लिए आपको यहाँ पे एक सेक्शन दिख रहा होगा प्लस वाला, ठीक है, यहाँ पे पी लिखा हुआ है और ये प्लस साइन लिखा हुआ है, इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही इस तरीके का बोर्ड आपको शो करेगा। यहाँ पे आपका वॉलेट असिस्ट होगा, यहाँ पे mark transfer, mark trade, Plato trade and trades होगा। सो अब आपको क्या करना है, यहाँ पे 10 USDT की ट्रेड करनी है। आप चेक इन करने के लिए कम से कम एक HT होल्ड कर रहे होंगे या 10 USDT होल्ड कर रहे होंगे पहले से ही, तो आपके उस वॉलेट में पहले से ही कुछ ना कुछ अमाउंट है। अगर HT होल्ड कर रहे हैं आपको यहाँ पे USDT की ज़रूरत पड़ेगी। तब आप क्या कीजिएगा कि यहाँ पर आपका वॉलेट एसेट पे आएंगे तब आपका बैलेंस दिखा देगा कि आपके पास अभी इतने HT हैं। तो मुझे ज़रूरत पड़ेगी USDT की, तो मैं क्या करूँगी इसी HT के लिए mdex.com जो एक्सचेंज है हैको वॉलेट की, यहाँ पर इसको कनेक्ट करूंगी और HT को पहले 10 USDT में क्या कर लूँगी, स्वैप कर लूँगी। तो मेरे अब वॉलेट में 10 USDT शो होना स्टार्ट हो जाएंगे। साथ ही आपके इस वॉलेट में कुछ HT छोड़िएगा फीस के लिए। तो एमडेक्स से मैंने क्या किया, HT को यहाँ पे USDT में कन्वर्ट कर लिया और अगेन मैंने यहाँ वॉलेट एसेस पे चेक करूंगी तो मेरे पास यहाँ पे 10 USDT शो हो जाएंगे, 10.1 USDT और थोड़ा HT मैंने छोड़ा है फीस के लिए। अब मुझे क्या करना है, यहाँ पे नेक्स्ट ट्रेड का ऑप्शन मिलेगा मुझे मार्क ट्रेड का। मार्क ट्रेड के ऑप्शन पे मुझे क्लिक करना है। यहाँ आने के बाद मुझे अपने 10.1 USDT से मार्क टोकन को क्या कर लेना है, बाय कर लेना है। तो पहले यहाँ पे ऑथराइजेशन मांगेगा अप्रूव की तरह, फिर डिपॉजिट का ऑप्शन मांगेगा। आपके पर पासवर्ड का आएगा, पासवर्ड सेट करके आप यहाँ पे ट्रांजेक्शन को कंप्लीट कर लीजिएगा। तो 10 USDT के थ्रू 521 मार्क आपको मिल जाएंगे। तो अब आपके USDT जो है कन्वर्ट हो चुके हैं मार्क में, तो आपकी ट्रेड कंप्लीट हो जाएगी। और अब आप EXP वाले ऑप्शन पे आएंगे तब आप देखेंगे कि वो वाला टास्क आपका कंप्लीट हो चुका है। अब आपको क्या करना है, जो 10 USDT आपने मार्क में पहले टास्क चेक कर लीजिएगा कंप्लीट हुआ है या नहीं। उसके बाद जो आपके 10 USDT के मार्क आपने खरीदे हैं उनको दोबारा से USDT में स्वैप कर लीजिएगा।
देखिए 521 मार्क शो हो जाएंगे, एच टी शो हो जाएंगे। अब मुझे मार्क को दोबारा यूएसडीटी में कन्वर्ट करना है या एच टी में करना है, क्योंकि मैं तो एच टी होल्ड कर रही थी। तो यहाँ पे मैं mdex.com की दोबारा एक्सचेंज पर आऊँगी और आने के बाद यहाँ पे मार्क टोकन को सर्च करूँगी। 521 मार्क टोकन को मैंने दोबारा से एच टी में स्वैप कर लिया ईजीली। तो मेरे उसी वॉलेट में रहेगा, मुझे कहीं भी कुछ भी इंपोर्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ईजीली सारे टास्क भी मेरे कंप्लीट हो गए। और जब मैंने EXP वाले सब टास्क को कंप्लीट कर लिया तो मेरा लेवल भी 5 हो गया यहाँ पे और EXP का ऑप्शन भी हट गया। अब मैं आगे गेम को प्ले कर सकती हूँ। गेम को प्ले करने के लिए आपको यहाँ पे कुछ गार्डन दिख रहे होंगे, वहाँ पे आपको 4 गार्डन्स दिखेंगे। आपको किसी भी ट्री पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही किस तरीके से आरी सा ऑप्शन आ जाएगा और यहाँ पे आपको हैंड शो होगा। जब तक आपका लेवल 5 नहीं हो जाता आपको ये हैंड शो नहीं करेगा। फिर आपको जब ये हैंड शो करेगा आप इस हैंड को स्मूथली आप इस तरीके से जो है मूव करते रहिएगा। आप इस तरीके से मूव करते रहेंगे तब आपको यहाँ पे फ्रूट्स जो हैं वन बाय वन मिलना स्टार्ट हो जाएंगे। ऐसा आपको हर एक घंटे दो घंटे में करना है। आपको ओपन करना है, किसी भी पार्क में बगीचे में जाकर उसको क्या करना है, सिलेक्ट करना है और जाके इस हैंड को बस मूव करना है ईजीली। और आपके फ्रूट्स जो हैं वो कलेक्ट होते जाएंगे और जितने ज़्यादा फ्रूट्स आपके पास कलेक्ट होंगे उतना ज़्यादा लेवल आपका इंक्रीज होता जाएगा। एरिया चेंज करते रहिएगा, पहले इस वाले एरिया में आके फ्रूट को कलेक्ट कर लीजिए, फिर इस वाले एरिया में आके फ्रूट को कलेक्ट कर लीजिए, फिर इस वाले एरिया में। इस तरीके से 3 से 4 गार्डन के एरियाज होंगे, उनको सब पे कलेक्ट करके आप फ्रूट्स को कलेक्ट करते जाइएगा हर एक घंटे में, 2 घंटे में, आधे घंटे में, जिससे लेवल आपका इंक्रीज होता रहे। So according to this page हम जो डेली चेक इन के टास्क कर रहे हैं, दो कंडीशन लेवल 5 मैंने आपकी कंप्लीट करा दिया, इस तरीके से आप कंप्लीट कर लीजिएगा और एड्रेस अपना सेम रखिएगा। बस ये काम आपको करना है। 12 दिन का काम है फ्रेंड्स, 12 दिन तक बस इसको इस तरीके से करते रहिए। हो सकता है एक अच्छा खासा प्रॉफिट हमें इस गेम के थ्रू हो जाए। चलिए बात कर लेते हैं आज की थर्ड इंपॉर्टेंट अपडेट की, जो कि आ रही है फ्लैग network की साइट से, जो कि जल्दी लिस्ट करेगा बिटमार्ट एक्सचेंज पे 4 अप्रैल 2022 को। फ्लैग network का ऑलरेडी हम लोगों ने एक Free Airdrop ज्वाइन किया था। अब उसके एयरड्रॉप के टोकन्स किस तरीके से हमें क्लेम करने हैं, इसकी प्रॉपर अपडेट आपके साथ शेयर की है tech earning support Telegram channel पे। इसलिए friends most important airdrops and update के लिए आपको यहाँ पे एक्टिव रहना होगा। थोड़े से एफर्ट्स तो आपको भी रखने होंगे, जिससे कि हर एक एयरड्रॉप और अपडेट आप तक सही समय पर पहुँच सके। ठीक है गाइस, वीडियो हर चीज़ की पॉसिबल नहीं हो पाती, पर यहाँ पे आपको सारी डिटेल्स इन्फॉर्मेशन मिलती रहती है। सो, सबसे पहले बता दूं, अगर आपने हमारे साथ फ्लैग network के इस एयरड्रॉप को ज्वाइन किया था तो आपने जो भी वॉलेट एड्रेस अपना कनेक्ट किया था और जिसके थ्रू आपने इसके टास्क को कंप्लीट किया था, तो जो भी वॉलेट एड्रेस था उस वॉलेट एड्रेस में इन्होंने बताया है कि डिस्ट्रीब्यूशन जो है फ्लैग network का टोकन्स का स्टार्ट हो चुका है। 2 अप्रैल तक लास्ट डिस्ट्रीब्यूशन ये लोग करेंगे Airdrops वालों को।
अगर आपको अभी तक फ्लैग network के टोकन्स रिसीव नहीं हुए हैं तो आपको क्या करना है, वेट कीजिए दो अप्रैल तक, ठीक है, आपको आपके टोकन्स मिल जाएंगे। बट तभी मिलेंगे जब आपने एक क्राइटेरिया कम से कम फॉलो कर रखा होगा कि आपका जो भी वॉलेट है बाइनेंस स्मार्ट चेन का, जिसके थ्रू आपने वॉलेट एयरड्रॉप ज्वाइन किया था, उसमें कम से कम zero point double zero double zero one U S D T T BEP twenty wallet में होल्ड कर रखा हो, जो कि कोई बड़ा अमाउंट नहीं है। बस इस ध्यान इस बात को ध्यान में रखा है इन्होंने कि आपका वॉलेट जो है एक्टिव रहे, इसलिए zero point double zero double zero one U S D T आपके उस वॉलेट में है या नहीं अभी के अभी चेक कर लीजिए, जिससे कि आपको फ्लैग network के टोकन्स मिल जाए। दो अप्रैल तक की डेडलाइन है और जब इनका डिस्ट्रीब्यूशन कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद बात आती है विड्रॉल की। तो जैसा यहाँ पर इन्होंने मेंशन किया हुआ है कि फ्लैग network के सारे टोकन्स को आप एक साथ विड्रॉल नहीं कर पाएंगे, आपका यहाँ पे रहेगा कुछ ना कुछ टेन टेन परसेंट अमाउंट रहेगा पर मंथ जो आपका अनलॉक होगा, जिसे आप विड्रॉ कर पाएंगे और जब ये बिटमार्ट पे लिस्ट हो जाएगा उसे आप सेल आउट कर पाएंगे। तो सीधी सी बात है, अगर आपको अभी नहीं मिला है तो वेट कीजिए, मिल चुका है तो विड्रॉ का वेट कीजिए, क्योंकि जब तक ये आपके टेन परसेंट हर मंथ अनलॉक नहीं होंगे आप उन्हें सेल आउट नहीं कर पाएंगे। हर मंथ आपके अनलॉक होंगे उतना ही अमाउंट आप डेली विड्रॉ कर पाए, हम हर मंथ विड्रॉ कर पाएंगे और बिटमार्ट पे सेल कर पाएंगे। Let's see कितना प्राइस ये देखे जाता है। अभी इसकी कोई भी प्राइस की प्रिडिक्शन हम नहीं कर सकते, जैसा वेबसाइट पे बता रहे हैं उसके अकॉर्डिंग तो काफ़ी अच्छा प्रॉफिट देंगे। बाकी वेट करते हैं चार अप्रैल का। बाकी आप मुझे कमेंट के थ्रू ज़रूर बताइएगा, टेलीग्राम ग्रुप में ज़रूर बताइएगा कि आपके पास फ्लैग network के कितने टोकन हैं और कितना प्रॉफिट आपको अभी शो कर रहा है। नेक्स्ट अपडेट की बात कर लेते हैं यहाँ पे Sirius Finance की साइट से, जिसका एक एयरड्रॉप, कम्युनिटी एयरड्रॉप आपके संग ऑलरेडी मैंने शेयर किया था। वन मिलियन एयरड्रॉप का पूल था जिसमें आपको सिंपली कुछ टास्क कंप्लीट करने थे, डिस्कॉर्ड ज्वाइन करना था, ट्विटर ज्वाइन करना है, टेलीग्राम ज्वाइन करना है और ये सिंपल सा फॉर्म फिल करना था। ठीक है गाइस, तो अब इसका आ चुका है टेस्ट नेट, जो कि कल ही शुरू हुआ था शाम के साढ़े पाँच बजे से। आपके साथ शेयर करना चाहती थी बट शेयर करने से पहले ही इनका जो फॉसेट था वो जो है ब्रेकडाउन हो चुका था और जिसके कारण फॉसेट मिलना बंद हो गया था और अभी तक एक्टिव नहीं हुआ है इसके फॉसेट के टोकन्स को क्लेम करने के लिए। तो ग्रुप में इसलिए डालना सही नहीं समझा, मेंबर्स परेशान हो तो जिसका कोई मतलब नहीं है। जैसे ही इनका फॉसेट एक्टिव हो जाएगा इसकी पूरी डिटेल आपके साथ जल्द शेयर करूंगी, आप भी चेकआउट करते रहिएगा। अगर इसका फॉसेट मिलना स्टार्ट हो जाए उसके बाद ही हम यहाँ पे इसके टेस्टनेट के टास्क को कंप्लीट कर पाएंगे। तो क्लियरली इन्होंने बोला हुआ है छब्बीस मार्च से इन्होंने यहाँ पे five lakh S R S token give away में रखे हैं टेस्टनेट के लिए, बट मेरे ख्याल से अब ये आगे बढ़ा देंगे इस टेस्टनेट को, क्योंकि फॉसेट ने काम करना बंद कर दिया, फॉसेट मिल नहीं पा रहे हैं लोगों को। कल से स्टार्टिंग से ही मैं भी काफ़ी टाइम से ट्राई कर रही हूँ।
और टास्क जो है वो काफ़ी इजी है, आपको फॉसेट के टोकन मिलेंगे जिसके थ्रू आपको क्लेम करना है यहाँ पे फॉसेट पे जाके, और ये टेस्टनेट के ये ऐप को चेन ऐड करनी है इनकी खुद की, ठीक है, जिसमें आपको फॉसेट क्लेम करना है मेटामास्क के एड्रेस पे, और स्वैपिंग करनी है आपको। पूरे टास्क आपको यहाँ पे बताए हुए हैं। पुल वाला टास्क आपको कंप्लीट करना है, ये भी आपको पिक्चर के थ्रू यहाँ पे समझाया हुआ है। फार्मिंग वाला टास्क भी आपको यहाँ पे कंप्लीट करना है, कुछ इस तरीके से जिस तरीके से इस पिक्चर में बताया हुआ है। इसके अलावा आपको यहाँ पे डिस्कॉर्ड पे जाके अगर आपको कोई बग मिलती है तो आपको अपना फीडबैक जो है वो दे देना है, जैसे कि एज यूजुअल हम लोग सभी टेस्टनेट में करते हैं। बाकी फॉसेट क्लेम करने का तरीका बता देती हूँ। दो तरीके के फॉसेट आपको क्लेम करने होंगे। एक तो डिस्कॉर्ड ज्वाइन करके यहाँ पे शिबुया फॉसेट आपको मिलेगा। यहाँ पर आपको क्या करना है, आ, आपको स्लैश ड्रिप लिखना है। उसके बाद में आपके पास network का ऑप्शन आएगा, आपको network लिखना है, फिर शिबुया लिखना है, फिर आपको आपका जो भी एड्रेस है वो लिखना है। उसके बाद ही यहाँ पर आपको आपके टोकन्स मिलेंगे। एक बार फॉसेट स्टार्ट हो जाएगा तो मैं आपको प्रैक्टिकली करके बता दूंगी। और सेकंड फॉसेट आपका ये रहेगा स्टेबल्स कॉइन के लिए। सो बस फ्रेंड्स, इस वीडियो में केवल कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट आपके साथ शेयर करनी थी। इंपॉर्टेंट एयरड्रॉप ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ, प्लीज़ ग्रुप में एक बार आके ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। डी पैट के टोकन्स हम सबको मिल चुके हैं, यहाँ पे आप भी चेकआउट कीजिएगा। अगर आपको मिले हैं तो प्लीज़ हमें ज़रूर बताइएगा। अच्छा चलता है, अच्छा लगता है जब हम सब मिलकर यहाँ पे फ्री की अर्निंग करते हैं, फ्री की अपॉर्चुनिटीज़ को ग्रैब करते हैं। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में कुछ न्यू Airdrops एंड अपडेट्स के साथ। Thank you so much.